इमान बारी के बावतार मुखुम है, जो लोग IRS बनके जाते हैं, Indian Revenue Service में, उनके तो Juniors होते हैं, Assistant, वो आते हैं SSE से, ठीके, SSE जानते हैं, और SSE में क्या पूछते हैं, गनित आने चाहिए, reasoning आने से English आने चाहिए, और गनित reasoning English में इतने high level के लोग होते हैं, जबर दस उनक सारी कुट्टे गिलास हैं, ऐसे जवाब देंगे इतना बढ़िया, और वो बनते हैं, Revenue में Assistant, तो Assistant है, यानि, प्रमोशन के बाद बनेगा ITO, Income Tax Officer, और ITO, लंबी प्रमोशन के बाद बनेगा Assistant Commissioner of Income Tax, जो की आप बनेगे joining के दिर, ACIT, और यह SSE वाला व्यक्ति, 11 साल के service क पर बाद ACIT बनेगा, जो आप Day One पर बनेगा, असली बात आप सुनो, कई ऐसे Assistant Commissioner Income Tax होते हैं, IRS बन गया, Accounting आज तक सीखी नहीं है, क्योंकि स्कूल में नहीं पढ़े, Accounts, Arts पढ़े हुगा थे, Maths आता नहीं है, CSET में Reasoning और Comprehension से काम चल लिया था, Qualify कर लिया था, English आती ह पास हो गया, Means में, PD चिठीनी आई, यह बहुत rare combination है, ऐसा combination बहुत सार लोगों में होता है, बहुत लोगों में, और interview ठीक से हुआ, सीथे IRS में land किया, Training होई IRS की, Training में आते है, CA, Income Tax Act सिखाते हैं, और इस आदमे के दिमाग का धुआ हो जाते, Income Tax Act से मज़ के, Income Tax Calculation सिख रहे हैं, और रंग जेप रहां से लागए है, हमें तो उसमें मज आता था, क्या के सिखा रहे हैं हमें, प्रिक्यों सिखा रहे हैं, उसके बाद Finalog के टेरिंग कूरे हैं, टेरिंग में पास करना, Training Academy की नेतिक जिम्मेदारी होती है, वरना UPSC पर सवर उड़ जाता है, इसल AIP कहा रहे हैं, पथिकारी लोग हैं, समजदार हैं, crazy नहीं करेंगे, 응, हम 10 मिंट में आ रहे हैं, इसलस में सपश्ट होता है, जुए न, 10 मिंट 90% cases में ऐसी सिती होती है मलब I.S. ऐसे भी पर I.I.T. वारा सा और I.S. एक्जाम दी I.S. होगे जब वो बन जाता तो यासे है प्रभु आ पाएंगा I.S. बन जाता तो प्रभु वारे बुर्दे रहते है कोई Humanities वाला Hindi मध्य माला पोहँ जाए वहाँ जिसको मैथ की नाम से बहुत आता हो जिसको फिर देखें असिस्टेंट्स को जिरे जिरे क्या होता है काम सारे असिस्टेंट्स करते है कोई काम है सर वो गता है तो उसे सब देख लगर क्या है कुछ इंग्लिश में लिख आप देखो क्या लिखा है इसका tax calculate करना जड़ा है कैसे करते हैं तुम लोग यार कैसे करते हो इसको अच्छा कि हम तो जैसे करते हैं तू आया कैसे यहाँ पहुंचे कैसे यह हाला तो जाती है और उसके पर केस के सुनवा है यह भाई सब जज भी तो है किसी पर आपने बेजा एक पत्र भेजा कि आपका ठीक में लग रहा है तो डिसके कर दिया वो आदमी आया उसे वकील बेजातना वो वकील लबी प्लस सीए है आम तो पर टेक्सेशन के वकील सीए प्लस लबी होते हैं वो वकील है वो पिछले दस बीस पच्छेस साल से इंकम एक उसको पूरा रटा हुआ है वो देखता नहीं है वो सीधे पेज नंबर बोलता है पेज नंबर यह चोछी लाइन बूसरा शब्द ऐसे बोलता है और सारा इंगलिशन बोलता है सामने जट्सा बैठे है जट्सा पर ना-इंकम ट्रेक्स चीक से पड़ा क्योंकि अकड़ यह जट्सा बागे बताओ आप समझें कि जो वकील सामने खड़ा है इधर दूसरा वकील खड़ा हुआ है दो तिन असिस्टन खड़े है वकील असिस्टन को देखके पूछने क्या है तो एक हमें क्या पता कोन आ आ गया क्या करेगा अगर आप चाहते हैं कि आप आई एरस आपन के ऐसी छवी लेकर जीए तो ऐसी जंदेगी जीने से अथ्षा भी मर जाए यह जीना पर कोई जीना है ललू जीवत थो थोड़ा संदर होना चरी है इसलिए भाई ठीक से समझे इस बात को इन चीजों को तरह गौन मत मानिये इन स्किल्स को ठीक से ब्रूफ कर रिक है झाल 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